नमस्कार, आप सभी का अगेंस्ट CORRUPTION 99 में बहुत बहुत स्वागत है। साथ ही आज छठ पूजा के शुभ अवसर पर आप लोगों को ढेर सारी शुभकामनाएँ। चलिए आज हम लोग जानेंगे suchna ka adhikar adhiniyam 2005 RTI act 2005 के तहत हम लोग किसी भी विभाग के द्वारा दिया गया निर्देश या आदेश की प्रमाणित प्रति किस प्रकार लेंगे, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। चलिए, जो इस चैनल से अब तक नहीं जुड़े हुए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर जुड़ जाएं तथा उपयोगी लगे तो इसे शेयर करें तथा एक लाइक अवश्य कर देंगे। चलिए देखें, suchna ka adhikar adhiniyam 2005 के तहत मैंने एक सादे कागज़ पर प्रपत्र को लिखकर या आप टाइप कराकर या फॉर्मेट में भी सूचना मांग सकते हैं। मैंने यहाँ सादे कागज़ पर एक आवेदन लिखकर राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग बिहार सरकार पटना से एक आदेश या निर्देश की प्रमाणित प्रति की मांग की है। प्रपत्र को लिख देंगे। सूचना प्राप्त करने के लिए आवेदन प्रपत्र सेवा में लोक सूचना पदाधिकारी, मुख्य सचिव का कार्यालय, राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग, बिहार सरकार पटना। आवेदक अपना नाम लिखेंगे, पिता का नाम लिखेंगे, पूरा पता लिखेंगे, पिन कोड सहित लिखेंगे, मोबाइल नंबर और ईमेल भी दे सकते हैं। चौथा, मांगी गई सूचना, आप किसी भी पत्रांक दिनांक का निर्देश या आदेश लेना चाहते हैं उसका यहाँ वर्णन करेंगे। पॉइंट टू पॉइंट यहाँ आप लिख सकते हैं। मैं यहाँ कुछ सूचनाएं की मांग की है, आप लोग देखें। आप लोगों को जिस अधिकार अधिनियम या जिस पत्रांक दिनांक का आदेश निर्देश चाहिए वहाँ यहाँ पर लिख देंगे। दिव्यांग व्यक्ति समान अवसर अधिकार का संरक्षण और पूर्ण भागीदारी अधिनियम 199 की धारा 43 के प्रावधानों के तहत दिव्यांगों को आवास निर्माण हेतु सरकारी भूमि उपलब्ध कराने का प्रावधान है। इस कारण उस आदेश निर्देश का प्रमाणित प्रति चाहता हूं जिस पत्रांक दिनांक से यह आदेश या निर्देश राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग बिहार सरकार पटना द्वारा निर्गत किया गया है। इस प्रकार जो भी आपको पत्रांक दिनांक मालूम है तो यहाँ लिख देंगे। राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग बिहार सरकार पटना का ज्ञापांक कितना दिनांक कितना की प्रति प्रमाणित उपलब्ध कराया जाए, या जिस भी आदेश निर्देश का आपको छाया प्रति चाहिए प्रमाणित उसका यहाँ वर्णन करते हुए जो भी आप सूचना मांगना चाहते हैं यहाँ लिखेंगे, पॉइंट टू पॉइंट लिख सकते हैं। पांचवा में लिखेंगे, वांछित सूचनाएं आपके कार्यालय या विभाग से संबंधित नहीं है तो इसे संबंधित विभाग कार्यालय को 5 दिन के अंदर स्थानांतरित कर मुझे भी सूचित करें। कभी-कभी गलती से या जानकारी के अभाव के कारण हम लोगों का RTI आवेदन दूसरे विभाग में चला जाता है तो यह वहाँ के लोक सूचना पदाधिकारी का कर्तव्य है कि उसे संबंधित विभाग को स्थानांतरित कर आवेदक को सूचित करें। छठा, मेरी पूरी जानकारी में मांगी गई सूचना सूचना अधिकार अधिनियम 2005 के तहत है, यह भी लिख देंगे। अपना हस्ताक्षर, पूरा पता लिखेंगे, मोबाइल नंबर दे दे सकते हैं, अपना स्थान लिख देंगे जहां आप रहते हैं, जहां से आप RTI लगा रहे हैं, दिनांक लिखेंगे। इस प्रकार हम लोग RTI लगाकर किसी भी विभाग के आदेश या निर्देश की प्रमाणित प्रति लेकर उसकी जानकारी प्राप्त कर उससे हम लोग लाभान्वित हो सकते हैं। जय हिंद।